नमस्कार, आप देख रहे हैं TV dvapara और मैं हूं श्वेता। आज बात दिल्ली हाईकोर्ट के उस आदेश की है जिसने दिल्ली का आम आदमी पार्टी के दावों की हवा निकल कर रख दी। फटकार लगाते हुए दिवालिया भी बताया और आईना भी दिखाया, लेकिन जिनके चेहरे पर कई मुखौटे लगे हो उन्हें आईना साफ तस्वीर दिखाई भी तो कैसे। बुधवार को दिल्ली हाईकोर्ट ने दिल्ली में आयुष्मान भारत योजना को लागू करने संबंधी के याचिका पर सुनवाई करते हुए दिल्ली सरकार को जमकर फटकार लगाई और दिल्ली के स्वास्थ्य सिस्टम पर सवाल खड़ा किया। चीफ जस्टिस मनमोहन और जस्टिस तुषार राव गेडेला की बेंच ने कहा कि ये कितना अजीब है कि दिल्ली सरकार केंद्र की सहायता स्वीकार नहीं कर रही है, जबकि उसके पास अपने हेल्थ केयर सिस्टम के लिए कोई पैसा नहीं है। यानी आप समझिए कि दिल्ली सरकार खुद जनता को स्वास्थ्य सुविधाएं दे नहीं पा रही और केंद्र सरकार की आयुष्मान योजना दिल्ली में लागू नहीं की जा रही। इतना ही नहीं, कोर्ट ने यह भी कहा कि आपके अस्पतालों में कोई मशीन तक काम नहीं कर रही क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है। लेकिन ये ताज्जुब भरा है कि आप नागरिकों के लिए पांच लाख रुपए लेने से इनकार कर रहे हैं। मतलब जिन स्वास्थ्य सुविधाओं को केजरीवाल घूम घूम कर वर्ल्ड क्लास बेहतर बता रहे थे, अरविंद केजरीवाल और उनके पूरे टीम ने शायद ही कोई ही ऐसा मौका छोड़ा हो जब उन्होंने दिल्ली में बेहतर स्वास्थ्य सुविधाओं के दावे ना किया हो। उन पर हाईकोर्ट की इस फटकार से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि दिल्ली में स्वास्थ्य सेवाएं किस कदर बेहाल है। इतना ही नहीं, एक और पॉइंट जो दिल्ली हाईकोर्ट ने उठाया वो ये कि आपके पास पैसा नहीं है, दिल्ली सरकार दिवालिया होने वाली है। जी हाँ, दिल्ली सरकार की आर्थिक हालत ठीक नहीं है, ये हम नहीं कह रहे, बल्कि दिल्ली सरकार का एक आदेश इसकी खुद गवाही देती है। दिल्ली में अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं, लेकिन इन चुनावों को कराने के लिए दिल्ली सरकार के पास पैसा ही नहीं है। शायद यही कारण है कि चुनाव से कुछ महीने पहले राज्य सरकार ने चालू वित्त वर्ष 2024-25 के लिए अपने खर्च को पूरा करने के लिए राष्ट्रीय लघु बचत कोष से दस हजार करोड़ रुपए उधार मांगे हैं। हालांकि दिल्ली वित्त विभाग ने इस पर आपत्ति जताई है, लेकिन ये मामला अभी विचाराधीन है। पिछले इकतीस सालों में ये पहली दफा हुआ है जब दिल्ली सरकार राजकोषीय घाटे की तरफ बढ़ रही है।
अब बात दूसरी, आखिर ऐसा क्या है कि दिल्ली की आम आदमी पार्टी की सरकार क्यों दिल्ली में केंद्र की मोदी सरकार की आयुष्मान योजना को लागू नहीं कर रही? आज जब आयुष्मान योजना लगातार अपनी विस्तार कर रही है और पिछले ही दिनों जब केंद्र सरकार ने इस योजना में 70 वर्ष से अधिक के हर वर्ग के बुजुर्ग को शामिल कर लिया है, तो फिर दिल्ली के नागरिकों को इस योजना का लाभ नहीं लेने दिया जा रहा है। आज पूरे देश में आयुष्मान योजना लागू हो चुकी है और केवल bjp शासित राज्य में नहीं बल्कि congress और कम्युनिस्ट शासित केरल में भी आयुष्मान योजना लागू हो चुकी है। केवल दिल्ली और पश्चिम बंगाल के लोगों को ही इस सुविधा का लाभ नहीं मिल पा रहा है। आखिर क्यों? यहाँ बात अगर दिल्ली की करें तो इसका सबसे बड़ा कारण शायद यही लगता है कि इस योजना को लागू करने में आम आदमी पार्टी को अपने वोट बैंक के गड़बड़ाने का डर सता रहा है। अगर योजना लागू हो गई तो दिल्ली की जनता को इसका भरपूर लाभ मिलेगा और दिल्ली सरकार के वर्ल्ड क्लास स्वास्थ्य सुविधाओं के दावों की हवा निकल जाएगी। शायद यही वो वजह है जो अपने राजनीतिक हित की स्वार्थ सिद्धि के लिए इस योजना को दिल्ली में लागू नहीं किया जा रहा है। वैसे इस योजना को दिल्ली में लागू नहीं करने के लिए जो तर्क अरविंद केजरीवाल देते हैं, जरा वो भी जान लीजिए। अरविंद केजरीवाल आरोप लगाते रहे कि इस योजना में भारी भ्रष्टाचार है, इसलिए वो इसे दिल्ली में लागू नहीं कर रहे हैं। और इतना ही नहीं, केजरीवाल ने एक और ट्वीट करके भी लिखाया था, आज तक उन्होंने कोई ऐसा शख्स किसी राज्य में नहीं मिला जिसने आयुष्मान योजना से लाभ उठाया हो। अब ऐसे में सवाल ये कि अगर इस योजना का लाभ किसी को नहीं मिला बकौल अरविंद केजरीवाल, तो फिर पंजाब में ये योजना क्यों लागू है? पंजाब में भी तो दिल्ली की तरह ही आम आदमी पार्टी की सरकार है, फिर वहां इस योजना को क्यों नहीं रोका गया? मतलब योजना एक, फायदे एक, पार्टी एक, पार्टी अध्यक्ष भी एक, लेकिन दो राज्यों में नजरिए दो। मतलब अपने हिसाब से जो जहां ठीक लगे उसे लागू करो, जो वोट के खांचे में फिट ना बैठे उसे रिजेक्ट करके उसमें कमियां निकाल दो। कैसे कोई व्यक्ति या कोई पार्टी इस कदर द्विहरती हो सकती है? इसीलिए ही मैंने शुरुआत में कहा कि आईने भी उनको असल चेहरा कैसे दिखाई पाएगी जिनके एक चेहरे पर कई चेहरे लगे हो।
दरअसल केंद्र सरकार की इस योजना को जिस राज्य में भी लागू किया जाता है, वहां इस योजना पर आने वाले खर्चे का 60% पैसा केंद्र सरकार देती है, जबकि 40% पैसा राज्य सरकार को देना होता है। अब जब दिल्ली सरकार के पास वित्त की ही कमी हो तो वो पैसे देगी कहां से? लेकिन उससे भी बड़ी बात यह कि अगर योजना दिल्ली में लागू हुई तो अपने वोट बैंक के खिसक जाने का डर है। इस सब का खामियाजा भुगत रही है दिल्ली की जनता। दिल्ली की सरकारी अस्पतालों की दुर्दशा भी देश के दूसरे हिस्सों में स्थित सरकारी अस्पतालों जैसी ही है। यहाँ नकली दवाओं की आपूर्ति का आरोप तो है ही, साथ ही आम आदमी मोहल्ला क्लिनिक्स में पैथोलॉजी और रेडियोलॉजी टेस्ट में फर्जीवाड़े का मामला भी सामने आ चुका है। प्राइवेट लैब से पैसा बनाने के लिए आम आदमी मोहल्ला क्लिनिक्स में नकली मरीजों पर लाखों टेस्ट किए गए। इस मामले की सबसे पहले स्वास्थ्य विभाग ने जांच की और अपनी रिपोर्ट विजिलेंस डिपार्टमेंट को भेज दी और अब इस मामले में सीबीआई जांच की सिफारिश हो चुकी है। ऐसे में सवाल यही कि आखिर क्यों आपसी खींचतान और पार्टियों के झगड़े में जनता को लपेटा जा रहा? अगर मान भी ले कि दिल्ली की स्वास्थ्य सुविधाएं बेहतर है, तो क्या जनता को ये हक नहीं कि वो केंद्र की भी योजनाओं का अतिरिक्त लाभ ले सके? इन सवालों के जवाब आप भी सोचिए। बने रहिए TV DVAPARA के साथ। मैं हूं श्वेता। धन्यवाद।
TV DVAPARA संभवामि युगे युगे। अगर ये प्रोग्राम आपको अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। TV DVAPARA के प्रोग्राम्स को हमेशा।